अमेरिकन कॉमिक बुक पे एक देसी तड़का लगा के zoya अख्तर की नई फिल्म आर्ची नेटफ्लिक्स पे रिलीज हो चुकी है। अब मैंने बचपन में Archies की कॉमिक्स पढ़ी है और मुझे वो काफ़ी हद तक पसंद थी, तो इस फिल्म के लिए मैं काफ़ी एक्साइटेड था। पर अभी आधे घंटे पहले मूवी देखने के बाद मैं अभी भी सोच रहा हूँ कि यार मैंने ढाई घंटे किए क्या, क्योंकि आपने हिट कॉमिक बुक पे देसी तड़का तो मार दिया, पर यार आप तड़के में मसाला डालना भूल गए। तो चलिए आज इस मूवी के बारे में बात करते हैं और सब कुछ कवर करते हैं, कास्ट, प्लॉट, वीकनेस और क्या ये आपको देखनी चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो Subscribe बटन ज़रूर दबा दो और बेल आइकन भी दबा देना ताकि आपको ऐसी और वीडियोस की नोटिफिकेशन आती रहे। अब आर्ची मूवी की बात करें तो ये मूवी है 1964 में बेस्ड। ये स्टोरी रिवॉल्व करती है रिवरडेल टाउन के अराउंड, जहां पे सिर्फ एंग्लो इंडियंस रहते हैं। अब अगर आप एंग्लो इंडियन के बारे में नहीं जानते तो ये वो ब्रिटिश लोग हैं जो 1947 के इंडिपेंडेंस के बाद इंडिया में रुकना ही प्रेफर करें। तो ये एक पूरा टाउन है इनका और भाई क्या ही एस्थेटिक टाउन है, मतलब गरीब से गरीब आदमी भी यहाँ पे फुल एस्थेटिक जीता है भाई। मूवी में एक सीन आपको नहीं मिलेगा जहां पे आपको लगे यार यहाँ थोड़ा खर्चा हो सकता था ना, सब कुछ टॉप नॉच, फ्रेम से लेके फ्रेम तक। इसी शहर के बीच में है एक बड़ा सा पार्क, ग्रीन पार्क। ये पार्क रिवरडेल वालों के लिए खाली एक नॉर्मल पार्क नहीं है जहां पे आप जॉगिंग करने जाओगे, पर ये इनका एक कल्चरल हेरिटेज है, ऐसा आप कह सकते हो। अब एज यूजुअल मूवी में कोई विलन है तो एक बड़ा सा बिजनेसमैन आता है और वो बोलता है यहाँ पे अपने को होटल बनाना है पार्क के बीच में। तो बस ये मूवी इसी के अराउंड है, कैसे ये जवान लड़के लड़कियां लड़ पड़ते हैं उस बिजनेसमैन से और गवर्नमेंट वालों से ताकि उनका ये पार्क सलामत रहे।
जल्दी वहां से हटो।
अब ये सोच के आपको लगेगा कि यार टॉपिक तो इंटरेस्टिंग है, हाँ टॉपिक इंटरेस्टिंग है, पर स्टोरी बिल्कुल भी नहीं। स्टोरी एकदम फ्लैट पड़ती है और मैं इस स्टोरी से कभी कनेक्ट ही नहीं कर पाया। इनफैक्ट ढाई घंटे मूवी देखने के बीच में मुझे काफ़ी बार लगा कि यार बंद करके उठ के चला जाता हूँ, पर इतनी भी बकवास मूवी नहीं है कि बंद करके चला जाऊँ। तो मैंने थोड़े थोड़े ब्रेक्स में देखा, बीच में मैं किचन में खाना बनाने चला गया, बीच में फ़ोन पे दोस्त से बात कर लिया, करके मूवी ख़त्म करी। इस मूवी की बहुत ज़्यादा मार्केटिंग हुई थी रिलीज़ के पहले, और होगी भी क्यों नहीं, क्योंकि इसमें है बड़े-बड़े बॉलीवुड सेलिब्रिटी के बच्चे लोग। जी हाँ, इस मूवी में होगा भर भर के नेपोटिज्म। लीड रोल में है अमिताभ बच्चन जी के पोते agastya nanda, जो कि आर्ची का रोल प्ले कर रहे हैं। अभी आर्ची कैरेक्टर बड़ा ही कैसानोवा टाइप का बंदा है, पूरे शहर की लड़कियां इस पे मरती है और ये सबको डेट भी कर चुका है। In fact majority of the movie में ये दो लड़कियां भी घुमाएगा और उसको जस्टिफाई करने के लिए बोलेगा कि यार मैं कंफ्यूज हूँ कि ज़्यादा किसको प्यार करूँ।
हाँ, पर अगर यही लाइन मैं रियल लाइफ में बोलूँ तो मैं कुत्ता।
तो इस कैरेक्टर से ज़्यादा इंस्पिरेशन ना ले। अब इनके साथ है श्रीदेवी जी की बेटी और जाह्नवी कपूर की बहन khushi kapoor, जो कि बेटी का रोल प्ले कर रही हैं। बेटी एकदम सीधी सादी भोली मिडिल क्लास सिंपल बंदी है। उनके पापा की बुक्स की दुकान है तो इन्हें भी लिखना पसंद है। तीसरी मेन कैरेक्टर इस मूवी की है शाहरुख खान की बेटी सुहाना, जो कि वेरोनिका का रोल प्ले कर रही हैं। वेरोनिका के पास है अंधा पैसा, और होगा भी क्यों नहीं, क्योंकि वो बिजनेसमैन याद है जो मैंने स्टार्टिंग में बताया, उन्हीं की बेटी है ये। और वो बिजनेसमैन है पूरे रिवरडेल शहर का सबसे अमीर आदमी। ओवरऑल एक्टिंग तीनों की ठीक ही है, कुछ ऐसे ज़्यादा जज करने लायक है नहीं, क्योंकि यार रोल में ज़्यादा इतना दम नहीं है, स्टोरी में इतना दम नहीं है। इनफैक्ट suhana khan का तो ऐसा लग रहा है कि वो अपने लाइफ को कंटिन्यू ही कर रही है। वहाँ भी स्टार की बेटी है, अमीर बाप की बेटी है, यहाँ भी अमीर बाप की बेटी है, तो एक्टिंग में कुछ जज करने लायक था ही नहीं, ना अच्छा ना बुरा। चौथा एक कैरेक्टर जो मुझे काफ़ी अच्छा लगा वो है जगहेड का, जो mihir ahuja ने प्ले किया है। जगहेड है आर्ची का बेस्ट फ्रेंड, उसको उसकी सारी सीक्रेट्स पता है और इसमें mihir ahuja ने काफ़ी अच्छा एक्टिंग की है। अब इनके साथ है और भी बहुत सारे लोग, पर इन चार का मेन रोल है। अब वीकनेस की बात करें तो इस मूवी में काफ़ी ज़्यादा वीकनेस है जो बार-बार दिखने में आती है। इस मूवी में बहुत सारे गाने हैं, जब देखो गाते रहते हैं। दो लोग नॉर्मल बात कर रहे हैं, भाई गाना आ जाएगा, कुछ हो रहा है गाना आ जाएगा, पार्टी हो रही है गाना आ जाएगा, भाई क्या है, कितने गाने हैं। कई बात तो तुम एक्सपेक्ट भी नहीं करोगे, कुछ सीरियस बात चल रही है, गाना आ गया फिर से, भाई कितने गाने। इनफैक्ट मैंने नोट किया पहले 40 मिनट में ही 6 गाने हैं, तुम सोच लो। अब मैं आपको एक एग्जांपल बताऊं कैसे ये गाने इतने फालतू हैं। तो आर्ची को पॉलिटिक्स की इंपॉर्टेंस नहीं पता थी क्लासरूम में। क्या करते हैं बच्चे सारे मिलके नाच के गा के उसको पॉलिटिक्स का मतलब समझा रहे हैं। और गाने भी कैसे, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। समझो आपकी मम्मी आ रही है, पूछ रही है बेटा खाना क्या खाएगा। अब तुम इसको जवाब कैसे दोगे गाने में, मूवी के स्टाइल में। मम्मी लगी है मुझे बहुत भूख, खाना है मुझे नान, क्या आप बना लोगे मेरे लिए थोड़ी सी दाल? ऐसे गाने हैं। और ये गाने तुम डॉज भी नहीं कर सकते क्योंकि कभी भी आ जाते हैं। ट्रेलर देख के लग रहा था कि यार इसमें कुछ स्टोरी होगी, थ्रिलिंग होगा, कुछ सस्पेंस होगा, पर नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ गाने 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 हैं। सेकंड Weak Points है कि इनके पास बहुत अच्छी स्टोरी थी पर कभी स्टोरी पिकअप होती ही नहीं। इनफैक्ट ढाई घंटे में से अगर मैं लास्ट के 40 मिनट छोड़ दूं तो भाई इनकी मस्ती चल रही है। ऐसा लग रहा है वेकेशन पे घूम रहे हैं, लड़का लड़की डेट पे जा रहे हैं, नाच गाना हो रहा है, बस यही हो रहा है। लास्ट के 40 मिनट में मेन मूवी का एक्चुअली स्टोरी आगे बढ़ी है। एंड भी ये मूवी के काफ़ी अच्छी कर सकते थे। अगले 20 सेकंड स्पॉइलर है तो थोड़ा स्किप कर लो, पर क्या ही स्किप करोगे यार, मैं बता देता हूँ 3 मिनट में तुम अपने 2.5 घंटे बचा लोगे। एंड में जब इनको फाइनली पार्क बचाना होता है तो उसका भी इतना इनकन्विंसिंग तरीके से उन्होंने बचाया ना भाई पूछो मत। नाचते गाते सारे प्रॉब्लम दूर हो गए, कुछ स्ट्रगल नहीं दिखी। हाँ इन्होंने थोड़ी बहुत एफर्ट मारी है पर मजा ले एक बंदे का भी पसीना गिरे। अब आप बोलोगे यार ये अमीरों की मूवी है, पसीना वसीना कहाँ से गिरेगा। हाँ तो एकदम बराबर, एकदम अमीरों की मूवी है ये। इतना बड़ा शहर है, इतना साफ सुथरा शहर है, पर एक काम करने वाला नहीं दिखेगा। अरे वॉचमैन भी नहीं है। तीसरी Weak Point जो मुझे लगी कि यार इमोशनल कनेक्ट ही नहीं, आप कोई भी कैरेक्टर से कनेक्ट बना ही नहीं पाते पूरे स्टोरी में। ना आप हीरो के लिए सपोर्ट कर रहे हो, ना आप किसी कपल के लिए रूट कर रहे हो, ना आप विलन से चिढ़ रहे हो, भाई कुछ नहीं हो रहा, एकदम फ्लैट है। तो मूवी के अच्छे बातों की बात करें तो इसमें एक चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी। रिवरडेल में जो ग्रीन पार्क है, जैसे मैंने बताया इनका कल्चरली इंपॉर्टेंट जगह है, तो जब भी बच्चा 5 साल का होता है वो यहाँ पे एक ट्री प्लांट करता है। उस ट्री के सामने उसका नाम का बोर्ड लगाया जाता है कि वो कब पैदा हुआ, उसका एक कोट रहता है और उनका नाम रहता है। तो ऐसे इस शहर के हर बच्चे ने एक ट्री प्लांट किया है यहाँ। पार्ट ऑफ द रीजन इसके लिए सब इतना ग्रीन पार्क से कनेक्टेड भी हैं। तो हाँ, अगर ये रियल लाइफ में इंप्लीमेंट करे भले छोटे पैमाने पे, तो यार काफ़ी अच्छी चीज़ हो जाएगी।
दूसरी अच्छी चीज़, अगर आपको एस्थेटिक्स का बहुत ज़्यादा शौक है तो ये मूवी आपके लिए। एकदम कॉस्ट्यूम, कपड़े, लोकेशन सब टिच टू द पॉइंट है। तो एस्थेटिक्स टेन ऑन टेन। बाकी ओवरऑल मूवी को मैं दूंगा फोर आउट ऑफ टेन, क्योंकि यार इतने मज़े की मूवी है नहीं, थोड़ी बहुत अच्छी चीज़ें हैं, मे बी ये बच्चों को अच्छी लगे दस बारह साल को, मुझे लगता नहीं टीनेज वालों को भी ये इतनी पसंद आएगी क्योंकि है ही नहीं कुछ। वो अर्ली टीन्स वालों को मे बी थोड़ी बहुत अच्छी लग जाए क्योंकि उनको ये चमक धमक पसंद है, बाकी मेजॉरिटी ऑफ द ऑडियंस के लिए स्किप करो इसको। अच्छा, वो ये मूवी Netflix पर रिलीज़ की है इंस्टेड ऑफ थिएटर्स, क्योंकि ये मूवी की कमाई बिल्कुल बद से बदतर होती और ये जो नए नए बच्चे आए हैं सब, इनका करियर शुरू होने के पहले ही अटक जाता। खैर अटकता कहाँ ही, बड़े बड़े बाप के बच्चे हैं तो कुछ ना कुछ हो ही जाता, but not a good place to start अगर ये थिएटर में आती तो। तो बस इसी पे आज का वीडियो ख़त्म करते हैं। नीचे लाइक बटन ज़रूर दबाना और कमेंट करना कि यार ये मूवी आपको कैसी लगी, और बाकी चैनल को Subscribe ज़रूर कर देना ताकि आपको ऐसी और वीडियोस देखने मिले। और अगर आप Archies पर टाइम वेस्ट करने के अलावा कोई अच्छी सीरीज़ देखना चाहते हो तो मैं रेकमेंड करूंगा द Railway Men, उसकी भी रिव्यू मैंने बनाई है, आपको वीडियो के एंड में मिल जाएगी एंड लिंक इन डिस्क्रिप्शन। बाकी thank you for watching, I will see you in the next video.